Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं unique से मेकर सेल्फ यूनिक। कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आप में से बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो कि सोचते हैं कि मैं बीम में जाऊं, बट वो कंफ्यूज रहते हैं कि what are the advantage if I learn BIM. मतलब बीम अगर सीखा, building information modeling सीखा तो फायदे क्या क्या होंगे भाई। देखो, आज के दुनिया में हर कोई चीजों को करने से पहले सोचता है उसके बेनिफिट्स के बारे में, सो आपका सोचना लाजमी है। सो आज की वीडियो में चलिए डीप में डिस्कशन करते हैं what are the advantage if you learn BIM. भाई बीम मतलब building information modeling. सबको बता चुका हूं कि ऑन साइट जो भी कंस्ट्रक्शन करने वाले हो उसको वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे कंस्ट्रक्ट कर लेना। मतलब जो भी आप जमीन के ऊपर, एकदम आसान भाषा में बताता हूं, जो भी आप जमीन के ऊपर काम करने वाले हो, बिल्डिंग बनाने वाले हो, पेड़ लगाने वाले हो, सोलर पैनल लगाने वाले हो, वाटर टैंक बनाने वाले हो, वो सारी चीजें जो जो वहां पे करने वाले हो उसको अपने वर्चुअल प्लेटफॉर्म यानी अपने लैपटॉप के ऊपर करके चेक कर लो। तो कई लोग सोच रहे होंगे कि इसके एडवांटेज, यहीं से एडवांटेज की जर्नी स्टार्ट हो गई गाइस। यहाँ का सबसे बिगेस्ट एडवांटेज, सपोज मैं एक साइट ले रहा हूं जिस साइट का पूरा ओवरऑल कॉस्ट आ रहा है टेन सी आर, कितना आ रहा है, दस करोड़ रुपए लगने वाले हैं एक साइट को कंप्लीट करने में। अब मैं अगर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दूं और बाद में पता चले मुझे कि जो लास्ट वाली बिल्डिंग है वहां पर सनलाइट ही नहीं आएगी, तो वहां पर सस्टेन करना तो मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। या फिर मुझे बाद में पता चला यार मैंने पार्किंग के लिए ध्यान ही नहीं दिया, पार्किंग बहुत कम पड़ रही है, जिसकी वजह से हमारे फ्लैट सेल ही नहीं हो रहे हैं, ठीक है। या फिर बाद में हमें पता चला कि जो जिम का एरिया है ये इतने लोगों के लिए कम पड़ रहा है, जिम में बड़ी भीड़ लग जाती है इवनिंग में, और इसको देख के कई ढेर सारे लोग जो फ्लैट खरीदने आते हैं उनको लगता है जिम बहुत छोटा है और वो फ्लैट को कैंसिल करके जा रहे हैं, और वही सब तो हमारा मेन इनकम है ना, ठीक है। तो ये सारे जो डिसएडवांटेज है इसको दूर किया जाता है, मीन्स दूर किया जा सकता है कि इसके माध्यम से वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे पहले चेक करके मैं दस करोड़ लगाऊंगा, that is okay, but दस करोड़ को पहले मैं लैपटॉप पे देख लेता हूं, ठीक है। लैपटॉप पे इस चीज को करने में मुश्किल से मुश्किल वन लाख, वन लाख बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, वन लाख की कॉस्ट आएगी। क्या करना है, revit के माध्यम से, नेविसवर्क के माध्यम से, माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट के माध्यम से, 3ds max के माध्यम से, tekla के माध्यम से सारा कुछ पहले से चेक कर लेना। उसकी पूरी लंबी सी प्रोसेस होती है, तो प्रोसेस को सीखने में अप्रॉक्स आपको चार महीने लगेंगे। कितने लगेंगे? फोर मंथ्स लगेंगे। इसका मैंने पूरा बीम का कोर्स बना रखा है, सो आपका मन करे तो Unique Civil ऐप पर विजिट कर लेना और उसके अंदर Unique Civil के जो भी बीम के जो भी लेक्चर्स हैं उनको देखना, तो आइडिया लग जाएगा बीम होता क्या है। अच्छा लगे तो थोड़ा सा पैसे इन्वेस्ट कर लेना। मुश्किल से मुझे लगता है कि इतना कम कॉस्ट तो मुझे लगता नहीं कि पॉसिबल हो पाता होगा। मैंने किया है, कैसे किया, कर लिया है, ठीक है। तो बीम का कोर्स अगर आपने सीख लिया तो आपको वैसे ही सारा का सारा बीम मिल जाएगा। अब चलते हैं दूसरे एडवांटेज। ये तो हो गया उसके लिए जो अपना काम करना चाहता है उसके लिए एडवांटेज समझ में आ गया। जॉब करना चाहते हो तो भाई जॉब करना चाहते हो तो इसमें ऑप्शन ही ऑप्शन है, ठीक है। क्या ऑप्शन है? सबसे इजी ऑप्शन है बीम ड्राफ्टमैन का।
कुछ नहीं, जिसको सिर्फ revit आर्किटेक्चर सही से आता है, क्या आता है, revit आर्किटेक्चर सही से आता है और, और autocad आता है, वो बीम ड्राफ्टमैन के जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। सो पहला advantage, easily you can get the job in BIM draftsman profile. कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिनको बड़ा मजा आएगा उसको सीखते टाइम, तो वो थोड़ा सा अपने आप को एक्टिव कर लिए, थोड़ी सी अच्छी रेंडरिंग लाइक इंस्केप करके सॉफ्टवेयर सीख लिया, revit आर्किटेक्चर को थोड़ा हाई लेवल पे सीख लिया, या फिर 3ds max सीख लिया, वो क्या हो गए, पूरी तरीके से मॉडुलर हो गए, पूरी तरीके से कुछ भी मॉडल कर सकते हैं, तो वो लोग जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कौन सी जॉब के लिए? बीम ड्राफ्टमैन की। क्या बात है, एक कोर्स है और दो प्रोफाइल्स में अभी जॉब लग गई। अभी तीसरा सुनो, ठीक है, बीम मॉड्यूलर, लेकिन बीम स्ट्रक्चरल मॉड्यूलर। क्या? बीम स्ट्रक्चरल मॉड्यूलर, अगर आपने सही तरीके से उसके अंदर revit structure या फिर tekla स्ट्रक्चर या फिर दोनों अच्छे से सीख लिया, beam structures sorry Revit structures या फिर tekla स्ट्रक्चर्स या फिर दोनों अच्छे से सीख लिया, आप 100% बीम स्ट्रक्चर मॉड्यूलर की प्रोफाइल पर जा सकते हो, जो कि तीसरा एडवांटेज। एक जो था बिजनेसमैन के लिए जो था वो मैंने पहले बता दिया, ये तीनों आपके लिए है जो लोग अभी जॉब सर्चिंग में है। चलिए अच्छी बात है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो मैकेनिकल बैकग्राउंड से आते होंगे, उन्होंने एच वी ए सी का और क्या बोलते हैं ये सारे सब्जेक्ट्स उनके अच्छे रहे होंगे, तो वो लोग revit एम ई पी सीख सकते हैं। गाइस क्या सीख सकते हैं? revit एम ई पी सीख सकते हैं, तो एम ई पी मॉड्यूलर हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं वो? M E P, M E P modular हो सकते हैं। एम ई पी मतलब मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग। आजकल सिविल इंजीनियर्स को भी हायर करने लगे हैं एम ई पी में। अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप भी उसमें जा सकते हो और बेहतरीन पैकेज देते हैं एम ई पी में। तो ये तीसरा प्रोफाइल हो गया। चौथा प्रोफाइल हो गया जिसमें आपका एडवांटेज हो गया। चलिए, कुछ ऐसे लोग होंगे जिनको आर्किटेक्चर, स्ट्रक्चर और एमईपी तीनों बेहतरीन तरीके से आ गया, तीनों बेहतरीन तरीके से आ गया, तो वो बीम कोऑर्डिनेटर का काम कर सकते हैं। किसका? बीम कोऑर्डिनेटर का, जो कि तीनों को कोऑर्डिनेट करके काम कराएंगे। बीम 360 का कॉन्सेप्ट होता है, पॉइंट क्लाउड का कॉन्सेप्ट होता है, तो वो सब कंपनी आपको खुद ही ट्रेनिंग दे देती है कैसे करना है। आपको तीनों चीज आता है इसलिए आप अच्छे से कोऑर्डिनेट कर पाओगे। सो बीम कोऑर्डिनेटर का काम मिल सकता है। ये आपकी पांचवी एडवांटेज सबसे बड़ी हो सकती है। छठवीं एडवांटेज, अगर आप उसके अंदर एमएसपी यानी माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट को सीख लेते हो, ठीक है, हम लोग जो मेरा बीम का कोर्स है बहुत जल्दी जनवरी और फरवरी के बीच में ही उसको भी ऐड कर देंगे उसके अंदर। सो जो लोगों ने भी कोर्स लिया टेंशन मत लेना, आपको एमएसपी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। सो एमएसपी ऐड कर दो तो सो एमएसपी सीख लेते हो तो क्या होता है, आपको मैनेज करना चीजें आ गई, क्या आ गई, मैनेज करना आ गया। साथ ही साथ Revit architecture, structure, Revit MEP अच्छे से आता है। सो आप बीम मैनेजर बहुत आसानी से बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं भाई साहब? बीम मैनेजर बन सकते हैं। आप सोचो एक ही प्रोफाइल है, कितने ढेर सारे इसमें जॉब ऑप्शन हो गए।
आप इन छह के छह जितने भी ऑप्शन मैंने बताया है इनको चेक करो ऑनलाइन, इतने ढेर सारे आपको जॉब मिलेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते हो। बट सबसे ज़्यादा जो मिलेंगे बीम ड्राफ्टमैन के, बीम मॉड्यूलर के, स्ट्रक्चरल मॉड्यूलर के, ये तीन ट्रेंडिंग जॉब हो सकते हैं। और चौथी हो सकती है रिबार डिटेलर की, जो इसके अंदर tekla सीखा होगा अच्छे से, उसको रिबार डिटेलिंग का काम अच्छे से आता होगा, तो रिबार डिटेलर की भी जॉब सर्च कर सकता है। मतलब सेवन एडवांटेज है जॉब के अंदर। और अगर आप कल को खुद का कुछ करना चाहते हो तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट को आप सेव कर सकते हो, सही तरीके से चेक कर सकते हो। इसके अंदर एलओडीज होती है, लेवल ऑफ डेवलपमेंट की। कुछ कंपनियां एलओडी 300 तक काम करती हैं, कुछ एलओडी 500 तक काम करती हैं। इसके अंदर डायमेंशंस होते हैं लाइक 4D, 5D, 6D, 7D, तो अलग अलग कंपनी जैसे जैसे उनकी अपनी कैपेसिटी हो उसके हिसाब से काम करते हैं। और अभी इंडिया में ऐसी बहुत ढेर सारी कंपनीज आ गई हैं जो जिनका मेन ओरिजिन है यूएस में और यहाँ इंडिया में बैठ के काम कर रहे हैं। उसका रीज़न क्या है, यहाँ पे मैन पावर उनको उनके हिसाब से बहुत कम रेट में मिल जा रहे हैं। डेफिनेटली मैन वो बहुत अच्छी सैलरी पे कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन उनके हिसाब से वो कम है क्योंकि डेफिनेटली करेंसी का डिफरेंस है। तो बहुत से लोग इंडिया में अपना ऑफिस खोल के यहाँ पे मैन पावर उठा रहे हैं और अच्छा पैकेज यहाँ के लोगों को लगेगा अच्छा पैकेज, और वो लोग यूएस का काम करके अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। तो most important thing is earning आनी चाहिए। अभी एज अ फ्रेशर आपको क्या चाहिए, सही से स्टेबिलिटी वाली जॉब चाहिए जिससे कि कल को खुद का कुछ कर सको। So this is the most important advantage. Hope आपको समझ में आया होगा। और जिसने भी बीम नहीं सीखा है थोड़े दिन इंतजार करो, अभी क्रिसमस का ऑफर आने वाला होगा तो उसके माध्यम से आप अपना बेनिफिट उठा लेना और पूरा का पूरा बीम सीख लेना। Unique Civil ऐप पर विजिट करके रखो जिससे कि आपको कोई भी ऑफर वगैरह आते हैं तो नोटिफिकेशन जाता है, जो आपके एडवांटेज होगा, आपके लिए फायदेमंद होगा। होप आपको समझ में आया होगा कि भाई बीम सीखने के बाद फायदे क्या क्या हैं। क्लियर है क्या? चलिए, thank you so much for watching this video. Hope you like this guys. जय हिंद, जय भारत।